नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में कुछ आप ही लोगों के द्वारा जो कमेंट्स मुझे किए गए हैं उन सब पर हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और बहुत ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यहाँ एक एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। और अगर आप लोगों के मन में भी कोई कन्फ्यूज़न हो, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपका कमेंट भी वीडियो में यहाँ लूँ, तो बेझिझक आप लोग भी कमेंट मुझे कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेते हैं आज का अपना पहला सवाल। गुड इवनिंग सर, ये है देवाशीष मंडल जी का कमेंट है। Good evening sir, sir SBI innovative opportunity fund में invest करना है, क्या ये सही रहेगा? देखिए, इसके इस पर्टिकुलर इस फंड के ऊपर मैंने SBI innovative opportunity fund के ऊपर एक वीडियो भी बनाई हुई है। आप चाहें तो उस वीडियो को भी इस चैनल पर, मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आपको पूरी डिटेल इस वीडियो के बारे में मिल जाएगी। बाकी थोड़ा सा अगर मैं आपको बताऊं इस SBI innovative opportunity fund के बारे में, तो ये इस तरह की कंपनी में निवेश करते हैं अपने पैसे को जो नए इनोवेशंस करती है। जैसे कि हम अगर ट्रांजैक्शन की बात करें, पहले हम लोग जो लेन देन था बैंक से वो फिजिकली ज़्यादा होता था, लेकिन आज की डेट में यूपीआई के आने से एक नया इनोवेशन हो गया है। अब हम लोग डायरेक्टली मोबाइल से ही पेमेंट कर देते हैं और मोबाइल पर ही पेमेंट रिसीव कर लेते हैं। तो इस तरह से जैसे आप गाड़ियों में, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में भी देख सकते हैं, पहले पेट्रोल डीजल की ही गाड़ियाँ थी, लेकिन अब इलेक्ट्रिक भी मार्केट में आ गई है। तो एक नया इनोवेशन हो गया इस सेक्टर में। तो इसी तरह से जो भी इनोवेटिव सोचते हैं, जो कंपनियां नया इनोवेशन करती हैं, तो इस तरह की कंपनियों में हमारे पैसे को निवेश करते हैं। ये एक थीमेटिक फंड है। अगर आप अपने पोर्टफोलियो में थीमेटिक को ऐड करना चाहते हैं तो बिल्कुल एसबीआई जो इनोवेटिव अपॉर्चुनिटी फंड है, ये एक अच्छा ऑप्शन है। आपको ये फ्यूचर में, लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। कोशिश कीजिएगा इस फंड में अगर निवेश कर रहे हैं तो आप कम से कम 8 से 10 साल के लिए सोच कर चलें कि आप 8 से 10 साल के लिए पैसे को निवेश कर रहे हैं, तब आपको ये ज़्यादा बेनिफिट्स दे सकता है। आगे बढ़ते हैं। सर, मेरे सन की एज 20 ईयर्स है, ये शैलेश जी का कमेंट है। मैं उसके लिए एसबीआई का कौन सा फंड परचेज करूं, प्लीज़ आप एक वीडियो बनाइए, ड्यूरेशन 15 साल है। देखिए, एसबीआई का ही फंड निवेश फंड में आपको निवेश करना है और आपकी जो बेटे की एज है वो 20 ईयर्स की है और आपको 15 साल के लिए निवेश भी करना है, तो बिल्कुल आप लोग क्या कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं, एसबीआई स्मॉल कैप को रख सकते हैं। एसबीआई स्मॉल कैप, देखिए एसबीआई स्मॉल कैप बहुत बढ़िया फंड है स्मॉल कैप कैटेगरी में, क्योंकि आप लंबे समय के लिए निवेश कर रहे हैं और आपको फंड भी एसबीआई का ही रखना है, तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। देखिए 20 की एज है, अभी से आप अगर एक हज़ार रुपये महीना की sip भी शुरू करेंगे, ज़रूरी नहीं है कि आप 15 साल में रिडीम करें। जब आपको रिटर्न्स अच्छे मिलेंगे, पैसा तेज़ी से बढ़ेगा, तो हो सकता है कि आप इसको और ज़्यादा दिन चला लें।
और देखिए sip की एक चीज़ है, आप एक बार जब शुरू कर देते हैं ना, तब आपको अगले चार से पाँच साल में रिटर्न्स जो दिखने शुरू होते हैं, तब उसके बाद हम लोग सोचते हैं कि थोड़ा सा पैसा और बढ़ाया जाए, तब हम लोग sip में अपना अमाउंट ज़रूर बढ़ाते हैं। मैंने काफ़ी लोगों के साथ ये देखा है, नई sip भी शुरू करते हैं या फिर उसी sip में अमाउंट भी अपना इंक्रीज़ करते हैं। तो इसीलिए अभी की जो बात हम करें, केवल एक हज़ार रुपये की आपको एक sip अगर करनी है तो आप बिल्कुल S B I small cap में कर सकते हैं। पंद्रह साल के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं, S B I small cap के रिटर्न्स भी देख लेते हैं। चलिए रिटर्न्स पर बात कर लेते हैं। S B I small cap, देखिए अगर यहाँ रिटर्न्स मैं बिल्कुल आपके सामने रखता हूँ, देखिए कोशिश करता हूँ सभी चीज़ें आपके सामने रहें तो आपको ज़्यादा ट्रस्ट होगा, ज़्यादा आपको विश्वास बढ़ेगा इन फंड्स पर और आप निवेश करेंगे। देखिए अगर मैं यहाँ रिटर्न्स की बात करूँ तो रिटर्न्स आपके सामने हैं। जनवरी 2013 से अभी तक के जो रिटर्न्स है 26.96 परसेंट, लगभग 27 परसेंट के रिटर्न्स इस फंड ने बनाकर दिए हैं। 27 परसेंट के रिटर्न्स दोस्तों बहुत ज़बरदस्त हैं। 2013 से और अभी तक के 27 परसेंट के रिटर्न्स आपको मिल रहे हैं। तो रिटर्न्स इस फंड में बहुत ही शानदार हमें देखने को मिलते हैं। और अगर मैं यहाँ कैलकुलेटर पर बात करूँ, देखिए एक हज़ार रुपये मंथली इन्वेस्टमेंट है हमारा। एक्सपेक्टेड रिटर्न्स मैंने 20 परसेंट के रखे हैं, जबकि हमें जो यहाँ पर मिले हैं वो मिले हैं 27 परसेंट के। देखिए कम ज़्यादा हो सकते हैं, इसलिए मैंने जस्ट एग्जाम्पल के लिए ये रिटर्न्स रखे हैं। और अगर आप इस sip को 20 इयर्स तक कंटिन्यू चलाते हैं तो जो आपका टोटल निवेश है वो हो जाएगा दो लाख चालीस हज़ार का, और उसकी जो वैल्यू है बन जाएगी लगभग चौबीस लाख अस्सी हज़ार रुपये। वहीं अगर आप इस sip को, क्योंकि एज अभी बहुत कम है, केवल 20 की एज में ये sip स्टार्ट की जा रही है, अगर आप इस sip को और लंबे समय तक चलाते हैं, जैसे कि 25 साल चलाते हैं तो लगभग बासठ लाख रुपए की वैल्यू, और अगर आप 30 साल चलाते हैं तो लगभग 1.6 करोड़ रुपए तक की वैल्यू आपको देखने को यहाँ से मिल सकती है। रिटर्न्स 27 परसेंट मिले हैं, कैलकुलेशन मैंने करी है सिर्फ 20 परसेंट पर, क्योंकि रिटर्न्स फिक्स नहीं होते, ये कम ज़्यादा हो सकते हैं। चलिए अगले सवाल पर बढ़ते हैं। ये है रफ़ीक शेख सर का कमेंट है। सर आपका हर वीडियो का टॉपिक हम जैसे नॉर्मल लोगों के सोच के साथ बहुत पूरा मिलता है, आपका हर वीडियो पर बहुत कुछ आंसर मिलता है। सर प्लीज़ बताइए, पंद्रह साल बाद विड्रॉल करने के टाइम पर क्या कोई सिग्नेचर या नॉमिनी का प्रॉब्लम आ सकता है डायरेक्ट sip से? <clears throat> देखिए जब हम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हैं तो हमारा पैन कार्ड और आधार कार्ड, ये दो चीज़ें बहुत मेन होती हैं निवेश करते समय। जब आप विड्रॉल करेंगे तो भी आपकी दो चीज़ें आपके बहुत काम आएंगी। यहाँ आपको सिग्नेचर को लेकर किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम मेरे हिसाब से तो नहीं आएगी। आप बिल्कुल इस चीज़ से बेफिक्र रहिए, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। बल्कि आजकल तो ऐप की इतनी अच्छी सुविधा है, आप एप्लीकेशन के थ्रू ही अपने पैसे को विड्रॉल कर सकते हैं। सिग्नेचर का कोई भी झंझट नहीं रहेगा। आप अपनी sip को बंद कर सकते हैं, sip को स्विच कर सकते हैं, नई sip को स्टार्ट कर सकते हैं, रिडीम कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, सिर्फ अपनी एक एप्लीकेशन के थ्रू। इसलिए इन सब चीज़ों की तो कोई दिक्कत फ्यूचर में मेरे हिसाब से नहीं आनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं।
Hi sir, flexi cap, multi cap, large and mid cap, in all of them which one is better for SIP for 15 years? I am totally confused because all are looking like same. ये सभी फंड्स क्या सेम है, ऐसा हो सकता है? थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। संदीप राम जी का कमेंट है। ये फ्लेक्सी कैप हो गया और मल्टी कैप और लार्ज एंड मिड कैप। देखिए थोड़ा सा बेसिक आपको बता देता हूँ। एक फ्लेक्सी कैप हो गया, इस बेसिक से ही आपको क्लियर हो जाएगा कि आपके लिए कौन सा अच्छा है। एक हमारा मल्टी कैप हुआ, इनमें ये कंफ्यूज है कि क्या ये फंड्स अलग-अलग हैं, क्योंकि देखने में बिल्कुल ये सेम इनको लग रहे हैं। कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत कंफ्यूजन तो सभी को रहता है। और एक कैटेगरी इन्होंने बताई है large and mid cap, large and mid. देखिए थोड़ा सा बेसिक बताऊंगा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए एक चीज़ आप शुरू में समझिए, टोटल 500 कंपनीज में mutual fund हमारे पैसे को निवेश करता है, ठीक है। टोटल 500 में जीरो से लेकर मतलब टॉप 100 जो आएंगी वो लार्ज कैप आ जाएगी, 101 से 250 मिड कैप आ जाएगी और 251 से 500 स्मॉल कैप आ जाएगी। डाइवर्सिफिकेशन सिंपली आप इस तरह से समझिए। अब फ्लेक्सी कैप है, फ्लेक्सी कैप में फंड मैनेजर को फ्लेक्सिबिलिटी है कि वो large cap, mid cap, small cap पे कितना भी एलोकेशन रख सकते हैं। चाहे लार्ज कैप में वो कितना रख लें, यानी कि टॉप 100 कंपनीज में, चाहे मिड कैप को कितना भी बढ़ा लें, चाहे स्मॉल कैप को कितना बढ़ा लें। मार्केट कंडीशन को देखेंगे, फंड मैनेजर अपने हिसाब से डिसीजन लेंगे। अब आती है बात मल्टी कैप की। मल्टी कैप में यहाँ नियम ये कहता है कि मिनिमम 25-25% पैसा, एटलीस्ट 25% पैसा आपको लार्ज कैप में, एटलीस्ट 25% पैसा मिड कैप में और एटलीस्ट 25% पैसा आपको स्मॉल कैप में निवेश करना होगा। बाकी का जो 25 बचेगा उसको आप लार्ज कैप, मिड कैप या स्मॉल कैप में कहीं भी अपने हिसाब से एडजस्ट कर पाएंगे। अब बात आती है लार्ज एंड मिड कैप की। लार्ज एंड मिड कैप में जैसे यहाँ पर 25 की कैपिंग है, यहाँ पर मिनिमम, मिनिमम 35% पैसा कहाँ निवेश किया जाएगा? लार्ज कैप में, लार्ज में यानी कि इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में, और मिनिमम 35% पैसा कहाँ निवेश किया जाएगा? मिड कैप में, यानी कि 101 से लेकर 250 रैंक तक की कंपनियों में। बाकी का 30% बचेगा वो थोड़ा लार्ज में या मिड में या स्मॉल कैप में, ये फंड मैनेजर अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करेंगे। तो ये बेसिक तीन डिफरेंट, तीन फंड्स में आपको डिफरेंस देखने को मिलते हैं। अब आप अपने रिस्क tolerance के हिसाब से एक सही फंड चूज कर सकते हैं। फिर भी कंफ्यूजन आ रही हो दोबारा कमेंट कीजिएगा, मैं यहाँ पर आपको गाइड करने की पूरी कोशिश करूंगा। फंड्स देखने में आपको सेम लग रहे होंगे, लेकिन ये बेसिक डिफरेंस आपको सभी कैटेगरीज में देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल, दो सवाल हैं इनके राज घोष जी के। मेरा एक SIP चल रहा है, दो महीने हुए हैं, S B I P S U में एक हज़ार एक हज़ार रुपये की SIP है, पर रिटर्न लो आ रहा है। देखिए सर, दो महीने में ही आप घबरा गए SIP से। SIP का मतलब है कि आप उसको लंबे समय के लिए निवेश कर रहे हैं। अगर आप दो महीने, छः महीने, एक साल में भी आपको रिटर्न्स को देखकर घबराहट हो रही है तो फिर शायद आपको mutual fund में निवेश नहीं करना चाहिए। इतनी जल्दी आपको हाई रिटर्न्स की उम्मीद mutual fund से बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। थोड़ा सा लंबे समय के लिए निवेश कीजिए, थोड़ा सा ठहरिए मार्केट में। mutual fund में सिर्फ पैसा नहीं चाहिए, आपको धैर्य भी रखना होगा। जितना पैसा निवेश करते हैं उतना समय भी निवेश करना होगा, तब आपको रिटर्न्स अच्छे मिलेंगे। तो थोड़ा सा भी रुक जाइए, रिटर्न्स आपको मिलेंगे, थोड़ा सा आप धैर्य रखिए। सवाल एक और भी है, तीस हज़ार रुपये हैं, इनको बढ़ाना चाहते हैं, बैंक में नहीं रखे हैं इन्होंने पैसे। देखिए, अगर आपको यही सेम सवाल आपका आ रहा है, अगर आपको थोड़ा सा धैर्य है, थोड़ा सा आपके अंदर ठहराव है, रुक सकते हैं, तभी mutual fund में पैसा निवेश कीजिएगा, नहीं तो बैंक में ही इसको फिक्स कर दीजिए, वो ज़्यादा ठीक रहेगा। लेकिन अगर आप रुक सकते हैं, थोड़ा सा रिस्क आप ले सकते हैं, तो आप यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड को देख सकते हैं। टॉप फिफ्टी कंपनीज में आपका पैसा चला जाएगा और यहाँ रिटर्न्स आपको बैंक के मुकाबले काफ़ी बेहतर मिल जाएंगे। इस तरह से भी आप निवेश कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। ये है रघुवंशी जी का कमेंट है, sir ji S B I Magnum mid cap से SIP बंद करके एडलविस मिड कैप में डाल दूँ क्या? तीन हज़ार SIP प्लीज़, मेरा मैसेज, मेरा ये मैसेज है, फिर आपको परेशान नहीं करूँगा। रिप्लाई, सर रिप्लाई तो कर रहा हूँ, लेकिन ये बात मत कहिए कि फिर परेशान नहीं करूँगा। आप मुझे रोज़ मैसेज कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप परेशान करना बंद कर देंगे तो ये मेरे लिए ज़्यादा ख़राब होगा। आप वीडियोस देखिए, जो भी परेशानी है उसको आप कमेंट में लिखिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं इससे बिल्कुल भी परेशान नहीं होता हूँ, मुझे खुशी होती है, मुझे मज़ा आता है आप लोगों के मैसेज पढ़ने में और उनका रिप्लाई करने में। देखिए, आपके लिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पर निकाली है कुछ चीज़ें। देखिए, ये यहाँ पर SBI है, ये यहाँ पर SBI है और यहाँ पर ये आपका एडलविस है। आप दोनों में आप समझ सकते हैं। देखिए, मिड कैप कैटेगरी के फंड है, मिनिमम पैंसठ परसेंट मिड कैप में यहाँ रखना अनिवार्य होता है। क्लियर है ये तो चीज़ें सभी को। अब देखिए, यहाँ SBI ने मिड कैप में 71 रखा है तो इन्होंने 67 रखा है। स्मॉल कैप में यहाँ 14 है तो यहाँ 19 है। एडलविस में थोड़ा सा स्मॉल कैप में यहाँ पर एलोकेशन ज़्यादा है। लार्ज कैप में 7.2 है तो यहाँ 10.6 है। ये कुछ बेसिक डिफरेंस हमें देखने को मिलते हैं, क्योंकि सभी फंड मैनेजर अपने हिसाब से सोचते हैं और अपने हिसाब से हमारे पैसे को वो रखते हैं। आगे बढ़ते हैं। देखिए, ये सेक्टर्स पर फोकस है। SBI के सेक्टर्स हैं consumer cyclical industries, health, finance, basic material, utilities. ठीक इसी तरह से एडलविस के जो सेक्टर्स हैं, इंडस्ट्रियल है, फाइनेंस है, टेक है, कंज्यूमर सिलिकल है, हेल्थ है, बेसिक मटीरियल है, लगभग लगभग सेम ही सेक्टर है। थोड़ा थोड़ा सा कितना पैसा किसने किस सेक्टर में ज़्यादा डाला है, किसमें कम डाला है, थोड़ा थोड़ा सा ये बेसिक डिफरेंस आपको बस देखने को मिलता है।
देखिए, कभी कुछ सेक्टर से ज़्यादा रिटर्न्स मिल जाते हैं, कभी कुछ सेक्टर से कम मिलते हैं, कभी दूसरे सेक्टर्स चल जाते हैं, ये सब मार्केट में हमेशा चलता रहता है। रिटर्न्स देखिए, एसबीआई के रिटर्न्स सिंस इंसेप्शन यानी कि 2013 से अभी तक के 24.28 हैं। यहाँ भी एडलविस में भी आपको 24.2 परसेंट लगभग since inception returns, long term के जो रिटर्न्स है दोनों के लगभग सेम ही हमें देखने को मिल रहे हैं। डिफरेंस कहाँ आ रहा है? लास्ट के वन ईयर में एसबीआई के जो रिटर्न्स हैं, लास्ट के वन ईयर के एसबीआई के जो रिटर्न्स हैं वो 38 परसेंट रहे हैं, जबकि एडलविस के 62.07 परसेंट रहे। यहाँ आकर थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि क्या मैं पैसे को स्विच कर दूं। देखिए, अभी लास्ट के केवल वन ईयर के रिटर्न्स को देख के पैसा स्विच करना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, आपको थोड़ा सा रुक जाना चाहिए। अगर आप पैसा निवेश करना चाहते हैं आप किसी और sip में आप कर लीजिए, लेकिन जिसमें आपकी sip कंटिन्यू है अभी, क्योंकि ऐसा नहीं है कि एसबीआई मैग्नम के रिटर्न्स बहुत गिर गए हैं, सही चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म में आपको अच्छे रिटर्न्स मिल रहे हैं, तो अभी आप इसको कंटिन्यू रखिए। स्विच करना, अभी स्विच करना तो मेरे हिसाब से ठीक नहीं रही है, क्योंकि हो सकता है कि एडलविस के इस साल के रिटर्न्स आपको लास्ट वन ईयर के अच्छे दिख रहे हो, हो सकता है कि आने वाले टाइम में थोड़े से कम दिखे, ये सब मार्केट में चलता रहता है। आगे बढ़ते हैं। धर्मेंद्र कुमार जी का कमेंट है, सर नमस्कार, आपका सभी वीडियो में देखता हूँ, आप मिनिमम टाइम में बहुत अच्छा कंसेप्ट के साथ समझाते हैं सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सर मैं दो सेकंड टाइम आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ मेरा क्वेश्चन पर डिटेल वीडियो बना दीजिए। मेरा सवाल है कि 10 साल में 50 लाख के रिटर्न की उम्मीद करता हूँ, कितने की sip करनी होगी और किस mutual fund में करना होगा? मैं उम्मीद करता हूँ आप मेरे हेल्प जरूर करेंगे। देखिए, 10 साल में 50 लाख रुपए का अगर आपको टारगेट पूरा करना है, मेरे हिसाब से आपको लगभग लगभग बीस हज़ार रुपये की sip करनी होगी, 20 से पच्चीस हज़ार की, इससे कम में तो शायद टारगेट पूरा नहीं होगा, क्योंकि ड्यूरेशन कम है। यही ड्यूरेशन अगर आप 10 साल की जगह 15 साल रखते तो ये अमाउंट आपका घट जाता, लेकिन यहाँ ड्यूरेशन 10 साल की होने की वजह से आपको थोड़ा सा अमाउंट यहाँ इंक्रीज करना होगा। देखिए, अब आप जब पोर्टफोलियो अपना बनाएंगे उसमें आप क्या कीजिएगा, क्योंकि 10 साल की ड्यूरेशन है लेकिन थोड़ा सा रिटर्न्स भी आपको ज़्यादा बनाने हैं, स्मॉल कैप को ज़रूर ऐड कीजिएगा। अगर आपकी मंथली sip बीस हज़ार बनती है, चलिए उसको भी चेक कर लेते हैं पहले कि कितने की sip से यहाँ अमाउंट बनाया जा सकता है। sip कैलकुलेटर पर ही चलते हैं। अगर हम यहाँ मंथली जो हमारा निवेश है बीस हज़ार रखते हैं, बीस हज़ार एक्सपेक्टेड रिटर्न्स, देखिए थोड़ा सा रिस्की पोर्टफोलियो बनाकर चलेंगे, थोड़ा सा रिस्क लेंगे मार्केट में, सोलह परसेंट के अगर हमें मिल जाते हैं और जो ड्यूरेशन है वो हम यहाँ दस साल की रख लेते हैं, टेन ईयर्स कैलकुलेट करते हैं। देखिए पचपन लाख, जी हाँ बिल्कुल बीस हज़ार रुपये महीना की sip से आप यहाँ अपना टारगेट जो है वो अचीव कर पाएंगे। सोलह परसेंट के रिटर्न्स अगर आपको मिलते हैं। अब ये रिटर्न्स थोड़े बहुत कम या ज़्यादा हो सकते हैं, मैं एक एवरेज रिटर्न्स की बात कर रहा हूँ जो नॉर्मली हमें mutual fund में देखने को मिलते हैं। अब आप इसको क्या कर सकते हैं, इसको थोड़ा सा डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो आप अपने लिए तैयार कर सकते हैं। वैसे तो काफ़ी सारे वीडियोज़ में ये बता चुका हूँ मैं। आप क्या कर सकते हैं, इसमें स्मॉल कैप को रखिएगा ज़रूर, स्मॉल कैप को। आप यहाँ थोड़ा सा फ्लेक्सी कैप को ज़रूर ऐड कीजिएगा, फ्लेक्सी कैप को। आप यहाँ एक थीमेटिक फंड को ज़रूर रखिएगा। थीमेटिक में बहुत ज़्यादा नहीं, थीमेटिक में आप 10% रखिएगा, यानी कि बीस हज़ार की आपकी SIP है तो आप यहाँ पर दो हज़ार रुपये थीमेटिक में रखिएगा। बाकी स्मॉल कैप में आपको थोड़ा सा एलोकेशन बढ़ाना होगा, आप यहाँ लगभग 30 से 35% तक स्मॉल कैप को रखिएगा, 30 से 35, क्योंकि 10 साल की ड्यूरेशन इससे ज़्यादा भी रखना ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। बाकी फिर आपका फ्लेक्सी कैप कैटेगरी आ जाएगी और आप यहाँ पर थोड़ा सा पैसा मिड कैप में भी ज़रूर रखिएगा। आप मिड कैप, मिड कैप की जगह पर लार्ज एंड मिड कैप को भी रख सकते हैं, थोड़ा सा पैसा आपका लार्ज कैप में भी चला जाएगा। इस तरह से आप पोर्टफोलियो बनाकर अपने लिए एक अच्छा पोर्टफोलियो बनाकर बीस हज़ार रुपये की SIP से अपने टारगेट को आप अचीव कर पाएंगे। तो दोस्तों ये कुछ सवाल थे जो आज की वीडियो में मैंने पिक किए थे। अगर आपके मन में भी कोई दुविधा हो, कोई कंफ्यूजन चल रहा हो तो आप लोग भी कमेंट मुझे कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन नहीं है, केवल एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाया गया है, क्योंकि mutual fund का जो भी निवेश है बाजार जोखिमों के अधीन होता है। बाकी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।